ये मेन गेट है Faridabad Sharif mehran ground का और इसके ऊपर ना कोई तख्ती है ना कुछ है। ये मुस्तफ़ा भाई बताएंगे कितना अरसा हो गया इस ग्राउंड को?
इस ग्राउंड को 40 से 50 साल हो चुके हैं। इधर एक तख्ती भी बननी चाहिए और तमाम खिलाड़ियों को जो परेटाबाद के हैं।
ज़ाहिर है यहाँ पे कोई प्रूफ भी नहीं है तो कल को कोई प्लाजा खड़ा कर देगा तो आप खिलाड़ी लोग क्या करोगे?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इधर एक ग्राउंड का एक तख्ती होनी चाहिए, बाकायदा बोर्ड होना चाहिए और तमाम खिलाड़ियों को चाहिए कि इस पर बात करें अपने अहदेदारों से हैदराबाद के और जो भी जिम्मेदार है तमाम से बात करें कि इधर एक ग्राउंड की तख्ती बनाई जाए, बोर्ड बनाया जाए हमेशा के लिए जो कभी उतरे ना और ये एक प्रॉपर्टी जो ग्राउंड की परेटाबाद की इधर कोई इस्तेमाल ना करे कचरा फेंकने के लिए और फालतू सामान रखने के लिए।
बस यही होना चाहिए। तो आप यहाँ के जो क्रिकेटर हैं जो उनको खड़ा करें ना ताकि वो इस काम को सर अंजाम।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं ये बात मोइन भाई, इधर ग्राउंड का नाम भी होना चाहिए और तमाम लोगों को परेटाबाद के ये मेहनत और करनी चाहिए कि इधर ग्राउंड हो और ग्राउंड का नाम हो, इसकी तख्ती हो और ये बननी चाहिए जल्द से जल्द। मेरी तमाम ओहदेदारान से भी ये गुजारिश है कि ग्राउंड की तख्ती बनाई जाए, बोर्ड बनाया जाए जल्द से।
ये ड्रेसिंग रूम है जो कि इस स्टेडियम का ड्रेसिंग रूम जिसके अंदर खिलाड़ी कपड़े वगैरह चेंज करते हैं। ये देखिए आप इसको, ये इसकी हालत देखिए आप, ये देखिए।
हाल बुरा है ये भी, कचरा वचरा भी।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं परेटाबाद के क्रिकेट समाजी किरदार है मुस्तफ़ा साहब, वो हमारे साथ हैं। आइए हम मुस्तफ़ा साहब से बातें करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम मोइन भाई, आपका मैं एम जे बेकार फनकार का शुक्रगुजार हूँ जो इस ग्राउंड के लिए, mehran ground Faridabad के लिए अब आपने हुकूमत वफ़ जो हैदराबाद के एडमिनिस्टर है, एम पी एस हैं और सलाउद्दीन भाई, सबसे अपील करता हूँ कि इस ग्राउंड की देखभाल के लिए इस पर फंड दिया जाए और इस पर काम किया जाए, क्योंकि ये हैदराबाद परेटाबाद जी वार्ड सब में बड़ा हैदराबाद का वार्ड है।
वालेकुम सलाम। हाँ।
इसमें आबादी के हिसाब से एक इकलौता वाहिद ग्राउंड सिर्फ mehran ground ही बचा है। अगर mehran ground बच्चों के लिए, बड़ों के लिए खेलने की एक जगह है, तफरी के लिए एक जगह है, लेकिन इसका अभी बुरा हाल है। जैसा कि आपने देखा जगह जगह कौड़ियाँ हैं और जगह जगह मिट्टी निकल रही है, कोई तवज्जो नहीं है हुकूमत की। मैं एडमिनिस्ट्रेटर हैदराबाद बल्दिया एम पी ए खसूसन नासिर हुसैन भाई से अपील करता हूँ कि इस ग्राउंड को तवज्जो दें और इस पर काम कराएं, क्योंकि हमारी आवाम सिर्फ इस वाहिद ग्राउंड के इस्तेमाल आता है, ये वाहिद ग्राउंड इस्तेमाल आता है हमारी आवाम के लिए, परेटाबाद के लोगों के लिए। जैसा कि आप देख रहे हैं बच्चों का बड़ा रश है, इधर काफ़ी माहौल है कि बच्चे बड़े क्रिकेट खेलने आते हैं। थोड़ा सा अगर इस पर काम हो जाए मोइन भाई और थोड़ा सा ये इसमें गिरास लग जाए, पानी के लिए एक बंदा रखा जाए तो ये
देखभाल हो, तवज्जो दी जाए मकसद,
और पूरे इलाके का ये वाहिद ग्राउंड है, इस पर तवज्जो दी जाए तो ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए तफरी का भी हो जाएगा।
और यही बच्चे आने वाले वक्त का मेहमान है। अगर ये फिट होंगे तो हमारे इलाके से बहुत सारी शख्सियात निकली हैं। फरीदाबाद कोई मामूली शख्सियतों का शहर नहीं है।
ये फरीदाबाद दिल है हैदराबाद का। सबसे बड़े कारोबारी यहाँ रहते हैं, गोश्त के, दाल के, चावल के, गंदम के, सबसे बड़े व्यापारी लोगों का शहर है ये है Faridabad Sharif. तो Faridabad Sharif के ये जो नौजवान बच्चे हैं, ये आने वाले वक्त का मेहमान हैं। ये इस गंदगी के अंदर अगर क्रिकेट खेलेंगे तो इनकी सेहत थोड़ी बनेगी और इनकी सेहत गिरेगी। तो आप इन बच्चों के लिए जो है ना कुछ आवाज़ उठाएं मुस्तफ़ा भाई।
मैं इस ग्राउंड की कुछ यादगार चीज़ें भी आपको बताना चाहता हूँ।
हम्म,
एक काजी निसार उस्ताद थे। ये ग्राउंड एक पानी पानी दलदल का पानी, गंदा पानी, गटर लाइन का जमा होता था।
हम्म, हम्म,
उनकी काविशों, उनकी मेहनत से यह आज ग्राउंड है। नहीं तो इधर भी कर कूड़ी बन जाती, कचरा का ढेर बन जाता, लेकिन उनकी बड़ी कोशिशों से आज ये आबाद है ग्राउंड जैसा भी है। लेकिन ये बच्चों का मुस्तकबिल आने वाले वक्त में अगर ये ग्राउंड सही होगा तो हमारी क्रिकेट टीम में कुछ बच्चे सिलेक्ट भी हो सकते हैं। अगर आगे सतह पर नहीं तो पीएसएल में ही जाकर अपना काम कर सकते हैं और सिलेक्ट हो सकते हैं।
हम्म।
लेकिन उनको जो सहूलत होगी बुनियादी वो मिलेगी तो जब ये अपने हैदराबाद का नाम रोशन करेंगे, अपने मुल्क का नाम रोशन करेंगे। लेकिन मेजर इधर सहूलियात है ही नहीं। अगर वो हो तो बच्चे भी आगे जाके कोई पीसीबी में या पीएसएल में सिलेक्ट हों, इधर मेहनत करें। लेकिन वाहिद ये ग्राउंड है, इसका भी बुरा हाल है। मैं तो ये कहता हूँ गवर्नमेंट वज़ीर खेल सिंध से भी मेरी अपील है कि इधर तवज्जो दें और इस ग्राउंड को बहाल करें और अच्छा से अच्छा काम कराएं।
अगर ये लोग काम, क्योंकि अब जो लोग दौर है ना मुस्तफ़ा भाई, शऊर का दौर है। अब लोगों को माशाल्लाह से हर चीज़ घर बैठे वीडियो की शक्ल के अंदर नॉलेज हो जाती है। हर चीज़ सीखने में आसानी, कंप्यूटर आ गया, हर चीज़ सिखा रहा है, आपको किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप अब अच्छा काम करेंगे ना, अब पब्लिक जो है ना किसी कार्ड पे आपको वोट नहीं देगी। जो माजी के अंदर आपने कार्ड खेले हैं ना, उन कार्डों के ऊपर अब वोट नहीं देगी, अब वोट देगी आपकी कारकर्दगी पे। अगर आप Faridabad Sharif के लिए कोई काम करेंगे तो यही लोग आपको वोट देंगे, वरना एक जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं, नेक्स्ट टाइम फिर कोई भी हमसे शिकवा ना करे। आप ये कहना चाहते हैं ना कि कोई भी किसी को भी वोट देगा, फिर ये नहीं कहना कि यार आपने अपनी कौम को नहीं दिया, वो बोलेगा जी मुझे कौम नहीं।
जी बिल्कुल।
अभी कौम का सिस्टम नहीं है, हमें पाकिस्तान को देखना है, हमें पाकिस्तान को देखना है कि हमारा पाकिस्तान, तो आप देख रहे हैं किस तेज़ी से जो है महंगाई की शरह बढ़ रही है, तो हम लोग तो वैसे ही बड़ी एक प्रॉब्लम की तरफ जा रहे हैं। तो हमें कम से कम सेहतमंद तो होना चाहिए ताकि हम उन हालातों से लड़ सकें।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं ये बात। अगर दूसरी तंजीमें या कोई भी तंजीमें या इलाकाई तंजीम अगर काम नहीं करेगी तो हमें दिली दुख भी है कि हमारे लोगों के लिए वो काम नहीं करेंगे तो, तो कोई दूसरा फरिश्ता आकर तो काम नहीं करेगा।
जिन्हें हाँ, जिन्हें आप लाए हैं वो ही नहीं करेंगे तो, हाँ, हम्म,
तो फरिश्ता तो आकर करने से रहा काम। हम उन्हीं से ही अपील कर रहे हैं और पुरजोर अपील कर रहे हैं कि आप इस इलाके से, इस ग्राउंड से आप सेलेक्ट हुए हैं, इसी आबादी से सेलेक्ट हुए हैं, तो आप इधर नज़र अपनी डालें और नज़र डालकर इसका जो भी काम है, गिरास का, लाइटों के हवाले से, सफाई के हवाले से, जो भी काम है, एक बंदा रखा जाए, एक दो बंदे रखे जाए, इसकी देख
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, एक दो बंदे होने चाहिए ताकि बाहर की टीमें भी आए खेलने यहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल देखभाल की है।
हाँ
ऐसा मैंने टाइम देखा है, आज से 10-12 साल पहले इधर नाइट टूर्नामेंट होते थे और क्या माहौल होता था माशाअल्लाह से।
हाँ।
एक दफ़ा वज़ीर खेल मोहम्मद अली शाह साहब भी आए थे इधर और उन्होंने भी काफ़ी वादे किए थे और कुछ काम भी कराया, ग्रास वगैरह लगा था, लेकिन उसके बाद आज तक कोई नहीं आया इस ग्राउंड में।
आइए कुछ क्रिकेटरों से भी बातें कर लेते हैं।
बेशक
आइए मुस्तफ़ा साहब हमें उस अजीम इंसान की कब्र के ऊपर ले जा रहे हैं जिन्होंने इस ग्राउंड के लिए रात और दिन मेहनत कर कर इस ग्राउंड को बनाया है और इस ग्राउंड का जो सेहरा है वो उन्हीं के सर है, निसार काजी साहब उनका नाम है। हाँ, उस्ताद से वो मशहूर हैं और उस्ताद को मैंने अपनी ज़िंदगी में भी देखा है।
से मशहूर है वो,
हाँ, बड़े अच्छे इंसान, अखलाक वाले इंसान थे।
बड़े अच्छे इंसान।
ये फुकरा बैठी है हमारी बहुत प्यारी फुकरा, फुकरा को चैप्टर करें बिल्कुल। एक नारा हो जाए, नारा हो जाए, योली योली।
जैसा कि आप देख रहे हैं ये ग्राउंड के अंदर माहौल
ये फुकरा किसी दिन निसार साहब की दरगाह दरगाह के ऊपर चादर दे के दो ढोल बजा के यहीं पे दिहाड़ी पानी नहीं शुरू कर दे। आइए ये देखिए, ये उनका नाम है, बानी है ग्राउंड उस्ताद निसार अहमद आरामगाह
बानी है ग्राउंड,
बानी ग्राउंड है आप। और आपका जो है ये रोज़ा मुबारक के अंदर और फिर वहाँ इनकी फुकरा भी बैठी हुई है।
बड़ी मेहनत की है आप,
और यहाँ से ले खेलते हुए उसको अच्छा लपेट दिया, लपेट दिया, लपेट दिया। आजा भाई फैसल, ओ भाई। हाँ बेटे, आप इस ग्राउंड में आप खेल रहे हैं माशाल्लाह, तमाम लोग खेल रहे हैं। और जो है आपको यहाँ क्या सहूलतें चाहिए, आपको क्या महसूस होता है, क्या आप मिट्टी वगैरह आंखों में आती है, क्या होता है?
गिरास लगनी।
यहाँ का सबसे बड़ा मसला यही है कि यहाँ पे मिट्टी बहुत ज़्यादा उठती है, ग्रास की सख्त ज़रूरत है, हमें ग्रास लगनी चाहिए पूरे ग्राउंड में और कोई ऐसा बंदा चाहिए जो रेगुलर पानी वगैरह छिड़काव करे यहाँ पे ताकि आंखों में मिट्टी ना जाए बस।
हम्म, हम्म।
और यही सहूलत, बस इतनी सहूलत चाहिए हमें।
यही कि ये इस इलाके का एक वाहिद ग्राउंड है और यहाँ के लोगों के लिए एक अच्छी तफरीह का बाइस है। हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे रात के वक्त गैर मुतलका लोग बैठते हैं जो कि यहाँ पे नशा वगैरह भी करते हैं, उनका उन पर पाबंदी होनी चाहिए। और क्या कहते हैं, आवाम के लिए यहाँ पे ग्रास लगानी चाहिए, जैसे कि दीगर इलाकों में होता है, जैसे कि लतीफ़ाबाद और दीगर इलाकों में अच्छे ग्राउंड मुयस्सर है वहाँ के आवाम को। तो हम ये तवक्को करते हैं कि यहाँ के जो हुक्काम बाला है उनसे हमारी यही अपील है कि वो यहाँ की लोगों को सहूलत के लिए यहाँ पे ग्रास लगवाए। यहाँ फ्लड लाइट से पहले लगी थी, आज से 10 से 12 साल पहले, जब से ये अनफंक्शनल है, इसकी मुरम्मत कराई जाए, इसको बहाल किया जाए और इलाके को लोगों को एक अच्छी तफरीह का मौका दिया जाए।
Thank you sir, thank you. अच्छा, ये कहना ये चाह रहे हैं कि परेटाबाद शरीफ का ये वाहिद एक जो है ग्राउंड है, mehran ground। जिस तरह दूसरे शहर के अंदर ग्राउंड है, जो दूसरे शहर के अंदर ग्राउंड है, इसी तरह के जो है ना ग्राउंड यहाँ भी होने चाहिए। परेटाबाद का बच्चा माशाल्लाह इतना बड़ा खिलाड़ी होता है कि वो आंखों से काजल ले जाता है। तो ये भी मेरा माइक ही ले जाने वाला था, अल्लाह ताला ने मुझे बचाया है। और मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इस ग्राउंड के अंदर जो बच्चे खेलेंगे वो आने वाले वक्त का मेहमान है। मुल्क इन्हीं बच्चों ने संभालना है। इन बच्चों की शक्लें देखें, ये मुल्क संभाल लेंगे, ज़रा गौर से देखें हैं। ये देखिए, ये बच्चा जैसे चिलगोजा, कितना महंगा इस वक्त चिलगोजा, ये ऐसे फ्री में घूम रहा है यहाँ पे। इस बच्चे का काम देखें आप, ये कितने प्यारे प्यारे बच्चे, ये देखें हैं, ये देखें बटेर जैसे मुँह का बच्चा देखें आप हैं, माशाल्लाह। ये बच्चा देखें रेसलर टाइप आप, ये बच्चा बाकायदा देखें गंदम को महंगा कराने वाला बच्चा हाथ ऊपर उठा के जीत गया। आज जो महंगाई है वो इस बच्चे के पेट की वजह से। भाई आज हम आपके सामने मसाइल, जो अवामी मसाइल हैं, उनकी तरफ MJBF का रुख हुआ है।
और क्रिकेट के मसाइल है जो
और क्रिकेट के मसाइल जो कि हमारे हैदराबाद का एक मशहूर इलाका जी वार्ड परेटाबाद शरीफ, परेटाबाद शरीफ के ये बच्चे हैं सारे जो आज जुमे के दिन यहाँ क्रिकेट खेल रहे हैं। इनका कहना है कि रात को स्टेडियम के अंदर ऐसे लोग आ जाते हैं कि जिनसे हमें खौफ भी आता है, वरना पहले यहाँ लाइटें थी, रात को भी लोग आके खेला करते थे, दिन में भी तफरी किया करते थे। और बेटा आपको यहाँ कुछ सहूलतें हैं चाहिए?
यहाँ तो बस मट्टी मट्टी है, घास वास है ही नहीं, कुछ भी नहीं है। और बच्चे परेशानी होती है, खेलते हैं तो मट्टी वट्टी उड़ती है, आंखों में जाती है।
माना क्रिकेट भी नहीं खेली जाती इसी मिट्टी की वजह से।
हाँ जी,
तो यहाँ घास लगनी चाहिए, पानी आना चाहिए और लाइटें लगनी चाहिए। अच्छा, तो आप बड़े होकर क्या बनेंगे?
क्रिकेटर ही बनना चाहते हैं हम लोग।
क्रिकेटर बनना चाहते हैं, नामवर क्रिकेटर।
लेकिन सहूलत नहीं है।
अगर सहूलतें नहीं हुई तो फिर तो दूल्हा ही बनोगे सिर्फ, और कुछ भी नहीं बनोगे बेटा। वो मुझे लग रहा है तो जल्दी दूल्हा बन जाएगा।
आप।
हाँ बेटा आप आइए, क्या आपका शकरकंदी जैसा मुँह है ये बताएं, आप बड़े होकर कौन से क्रिकेटर से मुतासिर हैं आप?
बाबर आज़म।
बाबर आजम से।
यस।
तो आजम तो फिर कायदे आजम बेटा, माशाल्लाह।
जी।
तो आपको यहाँ सहूलतें चाहिए?
ये यहाँ ना पानी है पीने का, ना घास है, मिट्टी बहुत उड़ती रहती है, ना लाइट है, कुछ इधर सहूलत तो है ही नहीं, बिल्कुल भी सहूलत नहीं है। कुछ तो सहूलत होनी चाहिए इधर फिर, वरना बच्चे खेलते हैं इधर कोई सहूलत ही नहीं है इधर, कोई सहूलत करनी चाहिए आपको।
करनी चाहिए। ये आने वाले वक्त का मेमार है। ये देखें चाइना की केतली आपके सामने। आइए बेटा, चाइना की केतली जैसा इसका मुंह है। बेटे आप बड़े होके कौन से क्रिकेटर बनोगे?
बाबर आजम।
आप भी बाबर आजम?
जी।
बेटा कितने बाबर आजम इधर से Faridabad से निकालोगे तुम?
जितना हो सके उतना निकालेंगे।
जितना हो सके। आए, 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 आए। वेरी गुड। ये बच्चा तालियां होनी चाहिए इस बच्चे के लिए। बेटा तो बाबा बाबर आजम आप बन जाएंगे तो ऐसा नहीं बाद में आजम निकाल के सिर्फ बाबा ही आप रह जाएं।
नहीं, ऐसा नहीं होगा।
आजम रहेगा?
आजम रहेगा।
रहेगा।
जी।
अच्छा, तो आप जो है वो आ, क्या सोचते हैं यहाँ क्रिकेट में क्या सहूलतें होनी चाहिए?
यहाँ घास नहीं है, मट्टी मट्टी है, खेल नहीं सकते हम।
हम्म
घास होना चाहिए, पानी होना चाहिए और बहुत सारी सहूलत है, लाइट वगैरह।
हम्म। कुछ डेंजरस लोग भी आपको डराते हैं यहाँ पे, कभी भगाते हैं क्रिकेट खेलने आते हो तो?
जी जी, कभी कभी भगाते हैं।
अच्छा, कभी कभी भगाते हैं, कहते हैं भागो इधर से।
जी।
तो आप कहते नहीं हो कि ये हमारे लिए बनाया है जी वार्ड ने ग्राउंड, हमारे जिम्मेदारों ने, हमारे गवर्नमेंट ने हमारे लिए अलाट किया है, ये हमारे बुजुर्गों की कुर्बानी के बाद आप आप मैं यहाँ से क्यों भगा रहे हो?
कहते हैं तो खेलने नहीं देते, हाथ चलाते हैं, इस वजह से हम आगे हिल जाते हैं।
अच्छा अच्छा। तो बेटा आप और कितने साथी हैं और अगर कल चलो तुम्हें पाकिस्तानी टीम में आ, मिल जाता चांस तो क्या करोगे आप?
पाकिस्तानी टीम में चांस मिलेगा तो जाएंगे।
खेलोगे?
जी।
पाकिस्तान का नाम पक्का वादा?
रोशन करेंगे। जी।
पाकिस्तान जिंदाबाद।
जिंदाबाद।
भाई ने हमें आज mehran ground Sindh Hyderabad Faridabad Sharif में बुलाया और हमें बुलाकर अवामी मसाइल से आगाह कराया। हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। और इसके साथ ही हम ये कहते हुए इसके आज की इस जो है शॉर्ट है हमारे आज की जो ये हमारा इंटरव्यू है इसको एंड करते हुए हम ये कहेंगे कि यहाँ पर जो लोग कचरा फेंक रहे हैं अंदर और जो लोग अपना सामान यहाँ पर रख रहे हैं, जिस तरह खंबे पड़े हैं, ये कल को ऐसा ना हो कि ये जो है धीरे धीरे करके ये कोई ग्राउंड से कोई और चीज़ ना बन जाए, इसलिए हम इस पर कुछ बोलें, ग्राउंड से कुछ और ना बन जाए।
हाँ, मेरी अपील यही है तमाम आवाम से कि इधर ग्राउंड को ग्राउंड की शक्ल में रहने दें, ना इसे कबाड़ा खाना बनाए, ना कचरा कूड़ी बनाए, और इसको बच्चों के मुस्तकबिल के लिए इसे ग्राउंड ही रहने दें और ग्राउंड में इनको खेलने की इजाज़त दी जाए और इनको खेलने की भरपूर इजाज़त होनी चाहिए।
हम्म। भाई नाजरीन, इसके साथ ही एंड करेंगे कि ये बच्चे हमारे Faridabad Sharif के बच्चे हैं, अगर ये यहाँ खेलेंगे तो मजबूत होंगे, सेहतमंद होंगे और हमारे Faridabad Sharif का नाम रोशन करेंगे आगे बढ़कर। और यहाँ के लोगों ने नाम रोशन किया है और इंशाल्लाह ये आने वाला वक्त भी नाम रोशन करेगा। इसके साथ ही जो है ना हम इजाज़त चाहेंगे, सिर्फ हम ये तवज्जो चाहते हैं कि ये ग्राउंड ग्राउंड ही रहे, दूसरी जगहों की तरह जिस तरह बहुत सारी जगहें वो ग्राउंड से सारा ख़त्म हो गया, तो ये इस तरह ख़त्म ना हो जाए।
बेटे आ जाओ,
इसके साथ ही हम इजाज़त चाहेंगे कि इसको ग्राउंड को ग्राउंड ही रहने दिया जाए और इसे सहूलतें दी जाएं और यहाँ पर बाकायदा चौकीदार रखा जाए और यहाँ पर घास लगाई जाए और नालियाँ बनाई जाएं और आने वाले खिलाड़ियों को सहूलत दी जाए ताकि बाहर के लोग भी आकर यहाँ खेलें।
नाली रखा
पानी की टंकी यहाँ होनी चाहिए। यहाँ खिलाड़ी भूखे प्यासे, प्यास तो कम से कम पानी की सहूलत तो यहाँ होनी चाहिए। अगर कोई यहाँ पर है इमाम हुसैन का मानने वाला तो इसमें पानी भी दे। इसके साथ ही हम इजाज़त चाहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।